सरस्वती नमस्तो भ्यम वर्दे कामरूपिणीम विद्यारंभं करिश्यामी सिद्धिर्भवतु में सदा नमस्कार स्वागत है आपके जाने से पहचाने से यूटूब चल बोले तो एकजाम कोच पर मेरे दोस्तों मेरे प्यारों मेरे भावी सिख्षकों आसा है विश्वास आप होंगे स्वस्त आप होंगे मस्त और होंगे आप व्यस्त चलते हैं शुरुआत करते हैं आपकी जाने से पहचानी सी क्लास बोले तो संस्कित वाली क्लास में मेरे दोस्तों इजो संस्कित वाली क् है तो चलते हैं जहां से आपको गय थे छोड कर मिलते हैं उसी चोगरा है पर बोले तो संधियों के उस संखरा को हम बढ़ाते हैं आगे और उन गुण आई नई या जाता जाय नोटी-नोटी नच्छी एक दूम नई वाली संधि बोले तो- इन संधि, कितन में पर्धियां संधि , कौन सी संधि बईया ? बोले तो- इन संधि है, इन gir संधि का जानते हैं हर संधियों का अपना-पना एक सूत्र होता है अब जितने गुरु जीयातने से अपना सूत्र बता के जाते हैं तो हमारा सूत्र सुनो भईया बोल तो इको इनेची यह संदी वाला सूत्र तो सुन लो सुन लो कौन सा यह रंगीन में लिखे एकदम colorful चीज़ें अच्छी लगती है हमें आज सा है विश्वा से आपको colorful चीज़ें ही अच्छी लेखती होंगे लिखो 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 सूत्र लिखो क्या इको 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 इनची सूत्र का नाम क्या है भाई साहब इको इनची पहला कुश्चन यहीं से बताओ यन संदी करने वाला सूत्र कोन सा होता है तो आप कहते हो इको इनची चलिए भाईया इन संदी करता है हम कहें मना करें पढ़नी लिख्के चलेगे यहेँ तो इसका मतलब समुए इस समझ few का अर्थ इस सूत्र क्या कhanता है आपसे इसमें 2-3 चीज़े एक है एक, एक है यण, और एक है अच्छी, इसी में होगी आपकी संधी, क्या क्या बताया, एक में है आपका क्या, इक, इको मतलब इक, यणा है मतलब तो आप जानते ही हैं यण, उसके बाद यहां अंति में का बचा, तो बोलो बोलो, मुख को खोलो, कुस्तो बोलो, बचा ह अच्छी समझ में आया इक यण अच्छी इतनी चीजे प्राप्त ही यही वी इक यण और अच्छी यही तीन चीजे मिलकर आपको यण संदी को समझाएंगी और आप पहचानों कि एक क्या होता है अण क्या होता है यहां पर एक से क्या तात पर है ऐसे लिख लेते हैं थोड़ प्रत्याहार समझ में आया अची से क्या तात पर है अच्छ प्रत्याहार ठिक, एक एक प्रत्याहार में है इसमें कौन से वन आते तो आप कहते हो इ आता है, उ आता है, उ आता है, अब बोले तो री आता है, फिर री, ई, उ, री और री ये चारवन ये आते हैं, यन की बात करते हो तो या आता है, फिर वा आता है, फिर रा आता है, और बोले तो ला आता है, फिर चलते हैं अच की ओर, तो अच का मतलब तो आप जानते हैं, सुरुवात में ही मैंने पढ़ाया, वन माला जहां से मैंने रिश्टार्ट किया था, वहीं बताया था यन का मतलब, सरी अच का मतलब होता है सुर बोले तो क्या? बोले तो सुर, अब आपके पास इतनी चीजे हैं, और मैंने शायद आपको बताया क्या बताया यही तो बताया कि तीन चीजने अगर आपको पता होंगी पूरवन पता होगा परवन पता होगा संधी वन पता होगा तो संधी बेहदासान हो जाती है चलते हैं समझते इनको पूरवन और परवन के संदर्व में कि अगर पूर में कौन सा व अभी तक आपने अबुरते संधी तक देखा होगा, कि आपको दो वरनों के मेल को संधी कहते थे आप, तो क्या होता था? आपका पूर्वन होता था, ब्रयों होता था, दुरुमनों के अस्थान पर र्यावन जोता होता था. होता इशोदा था किन्तू यण संदे में पहुंचते पहुंचते यहां पर दोनों के अस्थान पर आदेश नहीं होगा किसी एक वर्ण के अस्थान पर नया वर्ण बनेगा वो हम देखेंगे सीखेंगे जानेंगे कैसे होगा देख लेते हैं जैसे थोड़ा सा आगे भागते हैं और देखते हैं क्या, जी, कहते हैं, अगर हम परिभासा के तौर पर जानना चाहें, समनना चाहें, तो आप ऐसे बोल सकते हूँ, क्या, यदी, हरष्व या दीर्ग, क्या-क्या, क्या, ऐसे लिख लो, हरष्व, या फिर चाहे दीर्ग में हो, कौन हो, कौन हो, कौन हो, ई हो, री हो और ली हो इसके बाद क्या आए भाई साहब अगर ई, उ, री, ली के बाद कोई भी स्वर आए अच्छी यहाँ क्या लिख्या भाई साहब देखो मैंने क्या बताया अच्छी का मतलब यहाँ पे स्वर है स्वर कितने होते हैं नवठू होते हैं संस्कित में स्वर्णव होते हैं तो भाई साहब अगर हम यहां ऐसा कहें जैसे यहां वहां अच्की E-U-R-E-L-E के बाद स्वर्ण आये कहीं गलती से E के बाद क्रमस है E के बाद E ही आ गया तो क्या यर्ण संदी होगी नहीं होगी क्यों E के बाद E आएगा तो वहां दीर का रूक ले लेगा इसलिए यहां आप ऐसा लिख सकते हैं कोई असमान स्वराए क्या है कैसे पटेगी जब तक बडाबर का मामला होता तभी आपसमें समझ ता बढ़ियां रहता है तभी संदी बढ़ियां होती है कौनों जादा बढ़ गया तो कहां समझाता होगा वही कह रहे है कि यूरीली के बाद अगर कोई असमान स्वर आता है तब वहाँ पर यण संदी होती है समझ में आया कैसा हो याद रखना असमान स्वर कभी कभी कुशन यहां से भी ऐसे पूँछ सकता है कैसे पूँछ सकता है कि जड़ा बताओ यूरी के बाद असमान स्वर आने पर संदी कौन सी होती है तब आपको बताना होता है भाई साहब भाई साहब क्लास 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 यण संदी होती है कौन सी संदी होती भाई साहब यण संदी होगी अब कहते हैं यह देखो आपका यह आएगा आपके परवन में मैंने यही कहा है तीन चीजे आपको पता हो पोरवन, परवन और संधी वन तब आपको पता चल जाता है कि संधी कौन सी है अब जब ऐसी कंडिशन कहीं भी किसी भी शब्द में आपको देखने को मिले कि इधर आपके पूर्वन में EU रीलरी में से कोनो वेंड आया हो चाहे हरस्त होगा चाहे देर होगा और उसके बाद कोई भी आसमानस्वर आया है तब क्या होता है तब भाया यही होता है क्या E के अस्थान पर या आदेस हो जाएगा ध्यान देना यही तालिका यही इतने जही यह सब क्या है भाया ये है आपका संधिवन, क्या है जी ये? है आपका संधिवन, कौन? संधिवन समझ में है ये क्या है आपका संधिवन? पूर्वन, पर्वन और संधिवन, तीन चीजे अगर पता होगी यन शंधि भड़ी आराम से आएगी क्या है E U Lerry के बाद कोई भी असमानस्वार आता है तो क्रम सहा E के अस्थान पर या U के अस्थान पर वा रिके अस्थान पर लादे हो जाता है यहीं है पूरी की पूरी आपकी इज़रिंसंदि का मतलभ समझ में आया आए बात गई समझ में अब यहां कहोगे एक चीज़ और बता दूँ कि यह काहे लिए परवण में स्वर को रखा गया कैसे विवस्थित किया गया तो मैंने आपको सैथ पिछली क्लास में बताया था जहां पर छोटी की मात्रा लग जाए जाब छुड़काई की मात्रा लग जाती है उका होता है उँ हमेशा परवण में जुड़ बता रहा हूं भाई साहब जहां पर छोटी की मात्रा लिखावा कोई शब्द मिल रहा है मतलब वह वाला पोर्षन कहां जाएगा पीछे क्यों बोल तो परवण में जाएगा अब हमें ये छोटी की मात्रा बता रहा है ये तो आपको जुआर है बाकी व्याकण के दिश्टी देखो कि जिस शब्द में सब्तमी लगी होगी वो हमेशा परवण में रहेगा इतना जान लेना समझ लेना चलो आगे आते हैं इतना समझ में आ गया अगर इतना समझ में आ गया भाई साहाब तो चलते हैं अब देखते हैं आगे आगे इस तालिका को समझ लो तो उदाहन देखते हैं अब एक चीज और ध्यान दें, चलो उदाहन सीधे देखते हैं, क्या देखते हैं जी, उदाहरन, क्या देखते हैं जी, उदाहरनम अस्तो, चलो जैसे अगर लिखा है कहीं पर क्या क्या क्या, यदी, यदी कहीं पर लिखा है यदी, क्या बात है, यदी, कहीं पर लिखा है और आगे धन लगा के लिग दिया है अपी यदि धन अपी ध्यान दें अब हम सबसे पहले तो पहचानो कि ये कौन सी संधी है कैसे पहचानोगे तो आप देखरें जो प्रथम पद है उसका अंतिमवन ध्यान देंगे जो प्रथम पद है अगर उसका अंतिमवन क्या हो ई हो उ हो री हो री हो तो यहां क्या है मैं आप से पूछू कि यहां पर पूर्वन क्या है तो आप क्या बताना चाहोगे भाई साहब बोलो बोलो मुझको खोलो कुस्तो बोलो तो कहोगे भाई साहब यहां पर हरस्व ई है पूर्वन मैं पूछूंगा परवन कौन सा है तो आप चिल ए के बाद आ आया है तो संदिक कौन सी होगी बता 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 तो कहोगे दूइनों के अस्थान भाई यहाँ केवल और केवल ए का अस्थान पर पर परिवर्तन होगा यहाँ पर क्या हो जाएगा या हो जाएगा आई बाद गई समझ में यहाँ क्या हो जाएगा यहां सेस क्या बचा है सेस बचा है यदो क्या बचा है सेस यदो सेस बचा है इधर दूड क्या हो यह अपी है यह सीधा सीधा अपी उतर आएगा पलस अपी अर्स्तू अब मैंने आपको संधी की जब पहली भूमिकाम एक दम पहला चीज संस्कित में लिखाया तो यह लिखाया था वर्णानाम परसपरम विक्रिति मत्व संधानम संधी जब दो वर्णों का आपस में क्या हो विकार हो तींको विकार हुआ या इक eastern पर या हो गया उसके बाद क्या क्या संधानम होता है संधानम मतलब जोड होता है अब इन सब को आपस में जोड़ो जरा क्या बनेगा मैंने का है वर्णा नाम वामतो गती वर्ण जो अक्षर होते हैं में सब बाई और खिसकते हैं चलते हैं यह वर्ण है यह आएगा बाई और दा के पास तो का बन जाएगा का बन हलंत है यह पूरा हो जाएगा यहां आ तो हलंत हटा दिया बचा पी और यह वर वह पी क्या लिखा है यद्यपी और दा और यह को आप क्या लिख सकते हैं चाहो तो ऐसे लिखो और चाहो तो ऐसे लिखो समझ में आई बात यद्यपी यद्यपी में कौन सी संदी है तो कहोगी संधी है आई बात गई समझ में संधी विच्छेद का होगा यदिधन आप ही होगा आई बात गई समझ में आगे चलते हैं चलते हैं कितना बढ़ियां समझते हैं आप लोग सची मुच्छी बता रहे हैं कि आप से बढ़ियां कोई ने पढ़ता है सही बता रहे हूं मदुधन अरी ही लिखो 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 चापो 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 अजल्दी लिखो का लिखना है मदुधन अरी ही का लिखना जी मदुधन अरी ही अब देखो मदुधन अरी ही हमको कुछों नहीं बताना है आप लोग अपनी निगाह है थोड़ी और बड़ी कीजे और देखिए कि पूर्वन कौन सा है तो का बताओगे पूर्वन कौन सा है बता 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 जल्ली बताओ लिखित्वा प्रेश है तो कमेंड करो हम देख रहे हैं हम देख रहे हैं कमेंड करो करो जल्ली करो जल्ली करो बताओ, कहोगे रस्व U है, है की नहीं है, पूछूँगा परवन कौन सा है, तो कहोगे A है, और हमेशा मैंने बार-बार में कहा, कि जब आप कोई भी संधी पहचान नहीं हो, तो सबसे पहला कामकुरू पूर्वन देखो, परवन देखो, तुरंत कंडिसन पता चल जाएगी देखा मैंने पूर्वन U है, उसके बाद A है, देखो, अब U के बाद A समान स्वार आया, तो मैंने एक संधी पढ़ी है, इको एन जिसमें कहते हैं, E, U, रीलरी के बाद कौन हो, वा समान स्वार आ जाएगा, तो सही बता रहे हैं, कि वहाँ पर क्या होगा, हमेशा यन संध अधि होगी, तो उकेस्थान पर क्या आदेश हो जाएगा, बोलो बोलो, अचल दी बोलो, वा आदेश हो जाएगा, यहाँ बचा कौन, ल, मद उसे मध बचे, मद उसे मध बचे, यहाँ क्या है, प्लस आरी ही, एना जी, अब यह आ आएगा, वा के पास, वा को पूर्ण र परा देगा, ऐसे बन जाएगा, यह धा आधा है, तो धा आधा लिख दो, वा में आ मिला, वा पूरा हो गया, री ही जोड़ दो, क्या हो गया, मद ध्वरी ही, मद ध्वरी में काउन से संधी है, तो आप क्या कहोगे, कहोगे यहाँ पर आपका, आपका, क्या है भईया, यह और आपकी संधी है यंद संधी है इध्य अंड बहुत important उदारन है चाप लो लिख लो उतार लो भाईयाAt सुधी धन उपास्य ऊप किया जी सुधी धन उपास्या छाप लो भैया वेरी वेरी इंपोर्टेंट उदारणस्ती है सुधी धन उपास्या सुधी धन उपास्या अब कुछ नहीं करना वही दिमाग लगाना है पूछो बताओ तो पूर्वन पहचानो परवन पहचानो संधी वन पहचानो सारा काम इसी में हो जाएगा ज्यादा दिमाग लगाने के और शक्ता नास्ती यहाँ पर क्या है देर ई है इधर क्या है उ है ई के बाद असमान स्वार आया है तो का करोगे यहाँ पर आपकी यन संधी हो जाएगी और यन संधी में क्या होता है इकेस्थान पर, यहां आदीश होता है, यहां पर सुध बचा, क्या सुध, यहां पर Hat, अस्तूं यहां पर क्या बचा है, उपास्यang, सब क्या करना है, उठाए कर जोड़ देना है, अब आपके हाँ जो सोनिश सार मैच प्राते हैं, गोचे का माँते का माईत के बताओ वहां सिद्धी करते हैं और में इतना का चाहते हैं यहां क्या करो난 LAUGHTER तो यहां बन जाएंगा इंपोर्टेट उदारन है भईया, हाजी, यह क्या है, very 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 important उदारन छाप लो उतार लो लिख लो, सुद्ध्यो पास से हम, हम तो यह सोछते हैं, जब हम plus minus ऐसे प्ढहते हैं, तो पास में sponsor को खड़ा कर लिया करें, दांस वो किया करें, लिखा हम plus minus हम बोला करें, है ना जी, सद्ध्यों पास्या अज तो अरे समझ में आ कि आप लोग डांस करने लगे हो बताओ पहले आया आगे चलो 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 उवाला हो गया इवाला हो गया उवाला हो गया री वाला बच्चा है ना जी इवाला हो गया उवाला हो गया अवरी वाला बच्चा तो इसे एक से थोड़ आगे चलो, यह हम नहीं कर रहे हैं, यह जितने लोग निहार रहे हैं, आखे बड़ी बड़ी करके देख रहे हैं, यह लोग भी डांस कर रहे हैं, इनको बहुत डांस पता है भईया, यह लोग आज कल साधियों का मौसम चल रहा है, हाउक के डांस कर रहे हैं, नागिन डांस क इका हो रहा है लेगिर ढांस गलत कर दिए आज है जादू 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 lige जादू संसीत का जादू है इस अदो वेट आएगा गायब होगा वे इस्तिरी नहीं है पित्रिधन, आज्या मैं इस्तिरी मूब्य के बात करा हैं इसे बार अभी आ रहा था ईससे लिए हम नहीं आपको बता आया कि यह जो है कि यहां पर कि यह कोईश्थरी मूवी वाला किनी कोई जादू हो रहा है भाई साहब पित्रधन आ गया कुछ नहीं करना है मेरे दोस्तों मेरे मित्तों मेरे प्यारों अपने कोपे मुठाओं इसको प्लास मेंस करके जोड़ के बताओ, क्या होगा, उत्तर बताओ, यहां पर क्या है, मैं आप से पूछू, पूर्णवन कौन सा है, तो आप कहोगी री, क्या कहोगी जी, बोलो बोलो, फिर से सुरू हो गया, री होगा भाई सहावे ना जी, पूर्णवन आपका री है, ल पूछो आप से कि परवन कौन सा है, तो कहोगे तीरग आ है, फिर यहां देखो, अब जब यह दूनों मिल जाता है, तो वहीं से संदी क्लियर हो जाती है, कौन सी वाली है, संदी क्लियर हुई कि नहीं, यहां री है, यहां आसमान स्वर आया है, तो संदी कौन सी होगी, तो तो रा आदेश हो जाता है समझ में यहां बचा क्या है यहां बचा है पित क्या बचा पित इधर कौन है भया आजिया है क्या है आजिया है अब क्या करना है अंति में यही होता है कि संधानम कर दो जोड़ दो मिलाए दो क्या बन जाएगा यह ता और रा मिलता है तो का बनाता है पढ़े नहीं हैं संयुक्तिमीशृत विंजन में ता और रा मिलेücklich तो पित्र अग गया पित्र बन जाएगा बित्र बन गया तरा रा मिला अब ये दीर्ग smoke से बन गया ज्यां उत डवही से यह जितने लोग हैं सब पालन करते हैं लिखो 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 वधूधन आदेशह अब वधूधन आदेशा भया मान लिया करो नहीं तो फिर समझ लो वधूधन आदेशह मान लिया करो वधूधन आदेशा वधू मतलब वधू का आदेश मान लिया करो समझ में आया तो वदूधन आदेशा मान लिया करो अब वदूधू में क्या है भाईया पूर्वन क्या है बताओ बताओ कहोगे दीर उ है यही है इधर वद बचा ये लो वदूधू में वद सामिल भाईया नाम में देखो खतरनाख है ध्यान देना नाम में ही खतरना के वदू में वद चिपा हुआ है इधर आदेश आप समझ में आया यह आठ मार्च का हिले मनाते हो तुम लोग है यहाँ उ है इधर दिर्ग आ है अब उ और आ समान स्वर हैं तो क्या करोगी भाई से बताओ बताओ कुछ नहीं करना उठा के इस उ के अस्थान पर आपको वद आदेश कर देना है क्या हो जाएगा वद इधर बचा है आपका वद इधर आदेश यह सबको जोड़ दो अपस्म मिला दो यह धा आधा है तो धा को आधा कर दो वद है हलंत है इसमें दीर्ग आ है आ के इसमें देशा विजोड़ो तो वद वद देशा याद रहेखना वेरी इंपर्डिन दूधारन इसे शुद्धियू पास्थे मैंने बताया वद्धव द आधेशा मद्धवरित पित्राज्य धात्रशा इससे सब क्या है आप अपके बहुअः बहुअद बहुअद ल्रेधन आक्रति ही क्या ल्रेधन आक्रति ही आ भया ल्रेधन आक्रति ही तो देखो पूर्वन आपका सीधे सुरवात्य में क्या है ल्री हो गया है क्या हो गया भया ल्री हो गया है ठीक है ल्री इधर दीर्ग आ है आसमानस्वार आया है कुछ नहीं है यहां पर आपकी इं क्या होता है ला क्रितह को क्या भाई साहब लाक्रितह ही वन गया पूछेगा लाक्रितह में कौन सी संधी आप क्या हड़ाना नहीं है क्षेलोग देना है क्या यण संधी है समझ में आया बद्ध्वा देशा में संधी कौन सी है यण संधी है पित्राज्या में संधी कौन सी है यण संधी है और कोनों आज्या चाहिए तो नए तो लिखो एक आदू रहना और जोड देते हैं याना ही एक आद रहाण देख लो क्योंकि हीट संधी आपके लिए बहुत-बहुत बहुत-बहुत इंपोर्टन होती है रिखो प्र भट लिखेंड पर लुखे से अभी धन उद्यायाख लिखो अभीधन उदयाहा लिखो अभीधन उदयाहा ध्यान दें अभीधन उदयाहा यहाँ पे क्या है? रस्व ई है यहाँ पे क्या है? रस्व ई है यहाँ पे उ है ई के बाद उ आया है आसमानस्वर है असमान स्वारई तो E.S.T. पर या अदेश हो जाएगा यहां अभभचा है सेस क्या बचा है? अभभचा है यहां प्लस उदयाहा है ऐसे उतराएगा उदयाहा उँ आएगा या के साथ तो आ तो आ लिखलो आदा भा है आदा भा लिखलो यह में उक्की मात्रा रगा दो अभ्यू-दा अभ्यू-दया क्या बन गया अभ्यू-दया में संधी कौन सी तो कहो गे यण संधी है याद रखना भोलना नहीं है ना जी एक और लिख ले उदारन माना जैसे नदी धन उर्मिह क्या क्या? द्यान दे नदीधन उर्मिह कुछ नहीं है यहाँ देर्ग ई है देर्ग ई के अरस्थान पर या अदेश किया यहाँ नद सेस बच्चा है ठीक है इधर उर्मिह है तो उ देर्ग उ है उर्मिह ऐसे से उतरता चलाएगा यहाँ पर आब क्या होगा दा आधा है तो दा अड़याव हो जाएगा है नजी नद्य हो गया क्योंकि उधर आएगा द्याव मी लगा तो नद्यूर्मी ही क्या बन गया नद्यूर्मी ही समझ में आ गया यहन संधी दिखो यह एक्जाम कुर्स लगा तार आपके साथ एकदम बेहतरिन तरीके से आपको हर content प्रोवाइड कर रहा है आपकी जिम्मेवारी भी बनती है कि आप इस exam question को दिन वदिन उस उचाईयों तक ले जाएं जहां तक ही जाना चाहता है जहां तक इसका लक्षे है साथ ही साथ मेरे दोस्तों मेरे प्यारों मेरे मित्रों आप से परिक्षक बरती परिक्षक की तैयारी कर रहे है तो हमें लगता है कि exam coach is the best channel for you दिखो अंग्रेजी बोल लिया मैंने अना जी गजब निकल चली आती है अना जी exam coach नमों अंग्रेजी में रखती है तो का करें हम उक अंग्रेजी आ जाते है समझ में आया बस इसी रिच्छो अब मिलते हैं वेले वीडियों साथ तक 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 लेते हैं आपसे वीदा नमस्कार शुभम भोयात सरवदा